नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग Gyan Bindu के द्वारा निकाला गया बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर आठ देखेंगे। इसमें डेढ़ सौ प्रश्न दिया हो गया। अब पूरे प्रश्न को डिटेल सोल्यूशन किया गया है, मैथ रीजनिंग का भी, इसलिए आप इसे पूरा जरूर देखिए। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला ही प्रश्न है कि उस शब्द युग्म का चयन कीजिए जो ठीक उसी संबंध का निरूपण करता है जो संबंध दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं, लंबाई मीटर, तो क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, विद्युत धारा एम्पियर, क्योंकि जिस प्रकार मीटर लंबाई का मात्रक है उसी प्रकार एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। अगला प्रश्न है कि वेनेजुएला की मुद्रा क्या है? वेनेजुएला का, और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी बोलीवर। वेनेजुएला की मुद्रा बोलीवर है। और रैंड कहाँ की है? तो दक्षिण अफ्रीका की। ये कहाँ की है? तो दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। और अगर हम बात करते हैं दिरहम की, तो दिरहम है संयुक्त अरब अमीरात के, यानी संयुक्त अरब अमीरात के। रियल के जगह पर अगर रियाल होता तो ये रहता किसकी? तो ब्राज़ील की मुद्रा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं कि एक वस्तु का छप्पन सौ रुपया में बेचने पर अर्जित लाभ उस वस्तु को चौबीस सौ में बेचने पर हुए नुकसान के समान है, तो वस्तु से हुई लाभ ज्ञात करना है। तब वस्तु का क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा, क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा लाभ पर विक्रय मूल्य, लाभ पर विक्रय मूल्य प्लस हानि पर जो विक्रय मूल्य है और बटा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी छप्पन सौ प्लस चौबीस सौ बटा दो हो जाएगा इक्वल टू चार हज़ार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वस्तु का क्रय मूल्य चार हज़ार। तो वस्तु पर लाभ कितना हो जाएगा? वस्तु पर लाभ कितना हुआ? तो छप्पन सौ माइनस चार हज़ार इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास सोलह सौ रुपया। तो आंसर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि हाल ही में इसरो ने किस रॉकेट से आदित्य एल वन का सफल प्रक्षेपण किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। आदित्य एल वन का सफल प्रक्षेपण क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा B, P S L V C fifty seven से। इसरो ने P S L V C fifty seven rocket से आदित्य एल वन का सफल प्रक्षेपण किया है और ये दो सितंबर दो हज़ार तेईस को किया गया है। अगला प्रश्न है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द में उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। दर्द, व्यथा, क्रोध, उसके बाद क्या होगा? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, गुस्सा। जिस प्रकार दर्द का संबंध पीड़ा या व्यथा से है उसी प्रकार क्रोध का संबंध गुस्सा से है। नेक्स्ट देखते हैं, तेईस हज़ार छः सौ कुछ यहाँ पर है अंक, टू चार को चार से विभाज्य। नेक्स्ट है two three six five star four को चार से विभाज्य बनाने के लिए स्टार के स्थान पर सबसे बड़ी संख्या कहाँ आ सकती है? सबसे बड़ी संख्या के बारे में पूछ रहा है। तो आइए देखते हैं, दो तीन छः पाँच, यहाँ पर स्टार होगा, उसके बाद चार। अगर इसे हम चार से डिवाइड करेंगे तो पहले तो हमें बीस करना है, यहाँ पाँच लिखेंगे, बचा तीन, उसके बाद छः उतार देंगे। यहाँ अगर छत्तीस से काटते हैं, नौ चौ छत्तीस, तो ये कट जाएगा। फिर पाँच हम उतार लेंगे, एक बार में लगाएंगे, चार हो जाएगा, एक बचेगा।
अब यहाँ पर या तो छः रखते तो चार सौ सोलह भी हो जाएगा, लेकिन आठ भी तो हम रख सकते हैं क्योंकि सबसे बड़ी संख्या करें। अगर आठ रखते हैं यहाँ पर सोलह होगा तो ये बचेगा दो, फिर चार उतारेंगे, फिर ये चौबीस से ये कट जाएगा। यहाँ पर कितना चार और छः के लगे चौबीस, तो यानी सबसे जो है ये बड़ी संख्या है। यहाँ पर छः भी हो सकता है और आठ भी हो सकता है, लेकिन सबसे बड़ी संख्या को हमें निकालना है तो आठ आंसर आ जाएगा ए। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे और ये मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस से जून उन्नीस सौ अड़तालीस तक ये रहे थे। हाल ही में दिवंगत हुए अंग्रेजी भाषा के पहले साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले कवि कौन थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए जयंत महापात्र। हाल ही में दिवंगत हुए अंग्रेजी भाषा के पहले साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले कवि थे जयंत महापात्र। उन्हें उन्नीस सौ इक्यासी में उनकी कविता रिलेशनशिप के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जो एक भारतीय अंग्रेजी लेखक के लिए पहली बार था। अगला है, कौन सा विकल्प दिए गए प्रतिरूप में तीसरे अंक से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा अंक पहले अंक से है? आइए देखते हैं। अगर हम ग्यारह गुना बारह करते हैं तो हो जाएगा एक सौ बत्तीस, और फिर बारह गुना तेरह करते हैं तो हो जाता है एक सौ छप्पन। उसी प्रकार अगर चार सौ बासठ लेना है तो इक्कीस गुना बाईस करेंगे तो चार सौ बासठ हो जाएगा। और अगला करने के लिए हमको क्या करना होगा, तो बाईस गुना क्या करना होगा, तेईस करना होगा। तो बाईस गुना तेईस करेंगे तो पाँच सौ छः हो जाएगा। आंसर हमारा निकल कर आ जाएगा डी। नेक्स्ट है, एक एथलीट बारह मिनट में छत्तीस सौ मीटर की दूरी पार करता है, उसकी चाल किलोमीटर पर घंटा में क्या होगा? दूरी जो हमारे पास है वो कितना है, छत्तीस सौ मीटर है। समय कितना दिया हुआ है, तो बारह मिनट, यानी कितना बारह गुना साठ सेकेंड में पहले ले आएंगे तो सात सौ बीस सेकेंड। तो चाल बराबर हमारे पास आ जाएगा मीटर पर सेकेंड छत्तीस सौ मीटर अब बहत्तर सौ सात सौ बीस सेकेंड हो जाएगा। और उसे किलोमीटर पर घंटा में कर बदलने के लिए करते हैं अट्ठारह बटा पाँच से भागा करते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा अट्ठारह किलोमीटर पर आवर। तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, नब्बे किलोग्राम भार वाली वस्तु के लिए, नब्बे किलोग्राम भार वाली वस्तु के लिए, और इसका सही आंसर क्या है कि उसका भार पृथ्वी के सतह से आर ई बाई टू ऊंचाई पर चालीस किलोग्राम होगा और उसका भार पृथ्वी की सतह से आर ई टू गहराई पर पैंतालीस किलोग्राम होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये दोनों कथन सही है। अगर ये पृथ्वी है और ये आर ई है तो ये डिस्टेंस पर आर ई बाई टू पर जो वजन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, चालीस किलोग्राम हो जाएगा। इसमें फार्मूला लगेगा एफ बराबर G M one M two by आर ई के होल स्क्वायर। ये फार्मूला लगाकर बनाना पड़ेगा और इसके नीचे वाला में फार्मूला लगेगा जी बराबर जी एम बटा आर ई टू। ये दो फार्मूला के सहायता से बनेगा, इसलिए यह दोनों कथन सही है। नेक्स्ट है, हाल ही में इन्फोसिस ने किस महिला टेनिस चैंपियन को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? किस महिला टेनिस चैंपियन को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है इन्फोसिस ने? और इसका सही जवाब हो जाएगा ए, ईगा स्वेटेक। ईगा स्वेटेक को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और ईगा स्वेटेक पोलैंड के टेनिस खिलाड़ी हैं। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प तीसरे शब्द समूह में उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा शब्द समूह पहले से है? तो हमें देखना है कि रैंप कैसे लिखा गया है, तो आइए देखते हैं इसे। आर का विपरीत आई है, ए का विपरीत जेड लिखा हुआ, एम का विपरीत एन होगा और पी के विपरीत के है, सिर्फ विपरीत लिखा गया है। तो सी के उसी तरह अगर हम विपरीत देखते हैं तो क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ई के विपरीत जो होगा वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आई के विपरीत जो होगा वो आर होगा, एल के विपरीत जो हमारे पास आएगा ओ होगा, फिर आई है तो आर होगा, एन का विपरीत जो होगा वो एम होगा और जी के विपरीत क्या होगा, टी होगा। तो इसका जो हमारे पास आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए। दो संख्याएँ चार अनुपात सात के अनुपात में है, यदि उनका मसा छब्बीस है तो इन संख्याओं का योग क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी, दो सौ छियासी होगा। दो संख्याओं का अनुपात क्या है, चार अनुपात सात है, मसा कितना है तो छब्बीस है, तो दो संख्याओं का योग चार प्लस सात गुना छब्बीस यानी दो सौ छियासी, आंसर हो जाएगा डी। निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा डी, चतुर्थ आंग्ला मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ दो ईस्वी में हुआ वो सही सुमेलित नहीं है। चतुर्थ आंग्ला मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। यह युद्ध अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच लड़ा गया था और इस युद्ध के समय टीपू ने अंग्रेजों से मुकाबले हेतु अंतर्राष्ट्रीय सहयोग लेने के लिए कई प्रयास किए थे, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया। चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को टीपू अंग्रेजों को संयुक्त सेना से बहादुरी के साथ लड़ते हुए मारा गया। अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अधिकार कर लिया। और बाकी प्रथम आंग्ला मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। द्वितीय आंग्ला मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी सत्रह सौ चौरासी तक, तृतीय आंग्ला मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक चला था। अगला प्रश्न है कि दिए गए श्रृंखला में उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक के स्थान पर आ सकती है। तो आइए देखते हैं, छप्पन से अड़सठ गया है, प्लस बारह है और अड़सठ से क्या जाएगा यह भी हमें नहीं पता है, लेकिन यहाँ से एक सौ अट्ठाईस से अगर एक सौ छिहत्तर देखते हैं तो इसमें अड़तालीस किया गया है और एक सौ छिहत्तर से दो सौ छत्तीस साठ किया गया है, यानी यहाँ पर दिखने में डिफरेंस लग रहा है कि ये बारह बारह का ऐड किया गया है। तो अड़सठ प्लस क्या करेंगे, बारह पहले था और तो चौबीस अगर करेंगे तो अड़सठ और चौबीस कितना हो जाएगा, बानवे हो जाएगा। अब बानवे में से फिर छत्तीस करेंगे तो फिर एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जा रहा है डी।
थोक मूल्य सूचकांक में प्राथमिक वस्तुएं के अंतर्गत वर्तमान में कितनी वस्तुएं रखी गई है? सही जवाब हो जाएगा ए 117। थोक मूल्य सूचकांक में प्राथमिक वस्तुओं के अंतर्गत वर्तमान में 117 वस्तुएं रखी गई है, जिसमें अनाज, फल, सब्जी, कपास, जूट, चाय आदि को रखा गया है। नेक्स्ट है, एक एकल आवृत्ति द्वारा उत्पन्न ध्वनि को खाली स्थान कहा जाता है और इसका आंसर हो जाएगा बी टोन, स्वर या तान। एक एकल आवृत्ति द्वारा उत्पन्न ध्वनि को टोन कहा जाता है। तारत्व ध्वनि का वह लक्षण है जिसके कारण ध्वनि को मोटा या तीक्ष्ण कहा जाता है, यानी पीच ध्वनि का वह लक्षण है जिसके कारण ध्वनि को मोटा या तीक्ष्ण कहा जाता है। तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है। अगला है, दिए गए श्रृंखला में उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आती है। आइए चौदह गुना अगर एक करते हैं तो चौदह है, उसके बाद इसमें से माइनस दो करते हैं तो बारह है, उसमें से तीन गुना करते हैं तो छत्तीस है, और इसमें से क्या करेंगे माइनस चार करेंगे तो बत्तीस आएगा। और अब क्या होना, चार गुना होना चाहिए तो बत्तीस गुना चार करेंगे, सॉरी चार तो है ही, पाँच गुना होगा तो एक सौ साठ होगा, और इसमें माइनस छः हो जाएगा तो हो जाएगा एक सौ चौवन। आंसर हो जाएगा सी। एक दो तीन चार पाँच के सीरीज चल रहा है, लेकिन शुरुआत में गुना है, फिर माइनस है, गुना है, माइनस है, गुना है, इस तरह का है, तो आंसर हो जाएगा सी एक सौ चौवन। मेनरहीम रेखा किन दो देशों के बीच सीमा बनाती है? मेनरहीम रेखा, और इसका सही जवाब हो जाएगा डी, रूस एवं फिनलैंड के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। रूस एवं फिनलैंड के साथ कौन? तो मेनरहीम। और अगर जर्मनी और फ्रांस की बात करें तो ये कौन सा रेखा बनाता है? तो मैगिनॉट रेखा। कौन सा? मैगिनॉट रेखा। और यूएसए एवं कनाडा के बीच होती है तो उनचासवीं समानांतर रेखा है। और जर्मनी और पोलैंड के बीच अगर हम बात करते हैं तो हिंडनबर्ग रेखा बनाती है। 1850 में विंडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? विंडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? आंसर हो जाएगा बी, विष्णु पंडित शास्त्री ने। विष्णु पंडित शास्त्री ने 1850 में विधवा पुनर्विवाह सभा यानी विंडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना किया। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर समाज सेवा के क्षेत्र में इनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान विधवा पुनर्विवाह को मान्यता दिलाने में रहा है। अगला है, दिए गए संख्या श्रृंखला में उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो आइए देखते हैं, सत्रह से बीस कितना है, प्लस तीन किया गया है, बीस से साठ गुना तीन किया गया है, और साठ से प्लस चार चौंसठ किया गया है, चौंसठ गुना चार दो सौ छप्पन किया गया है, यहाँ पर प्लस पाँच किया गया है, फिर यहाँ पर पाँच गुना किया गया है। अब क्या कर किया जाएगा, तो फिर प्लस छः किया जाएगा, तो प्लस छः तेरह सौ पाँच में प्लस छः करेंगे तो तेरह सौ ग्यारह आएगा, आंसर हो जाएगा डी।
नौ भागा नौ का नौ प्लस नौ बटा नौ भागा नौ गुना नौ प्लस नौ का सरलीकृत मान क्या होगा? तो आइए देखते हैं कि नौ भागा क्या हो जाएगा, नौ का नौ मतलब कितना हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी और प्लस नौ मतलब नौ भागा नौ क्या होगा, एक गुना नौ प्लस नौ हो जाएगा। तो इसे जब सोलह आगे करेंगे तो हो जाएगा एक बटा नौ प्लस नौ बटा अठारह, फिर इसे तोड़ेंगे तो वन प्लस नौ गुना नौ बटा नौ गुना अठारह यानी बिरासी बटा एक सौ बासठ हो जाएगा, इकतालीस बटा इक्यासी हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, एनोड कहते हैं। बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को एनोड कहते हैं। दिए गए विकल्पों में उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित संख्या में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। तो आइए देखते हैं किस तरह ये जुड़ा हुआ है। टी से अगर हम टी से प्लस नौ करते हैं तो सी आता है, टी से प्लस सी आता है, और सी से प्लस नौ करते हैं तो एल आता है, और एल से प्लस नौ करते हैं तो यू आता है, और यू से अगर हम प्लस नौ करेंगे तो क्या आएगा, डी आएगा। यानी हमारे पास जो ऑप्शन है इन दोनों में से ही कोई आएगा। उसी तरह अगर हम फिर अगला चेक करेंगे, बी से प्लस नौ यानी सभी से क्या है प्लस आठ है, नौ नहीं इसमें प्लस आठ है, इससे प्लस आठ है और इससे प्लस आठ है, और जेड से प्लस आठ करेंगे, जेड से प्लस आठ करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा। ठीक उसी तरह एन से प्लस सेवन करते हैं तो यू आता है, यानी एक बार प्लस नौ नौ गया, एक बार प्लस आठ गया, फिर प्लस सात, फिर प्लस छः, हमारे पास आंसर निकल के आया है डी। गोल्डन हैंडशेक संबंधित है किससे? और इसका सही जवाब हो जाएगा सी, कर्मचारियों की स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से। गोल्डन हैंडशेक का संबंध कर्मचारियों के स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से है। इसमें कर्मचारियों को स्वेच्छा से निवृत्त करने के लिए प्रेरित किया जाता है। इसके लिए विच्छेद पैकेज भी दी जाती है जो टैक्स फ्री होती है। इसे गोल्डन रू route to retirement, golden route to retirement कहा जाता है। आज़ाद हिंद फौज का गठन किसके विरुद्ध लड़ने के लिए किया गया था? आज़ाद हिंद फौज का गठन, सही आंसर हो जाएगा बी, भारत में ब्रिटिश। आज़ाद हिंद फौज का गठन भारत में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने के लिए किया गया था एक सितंबर 1942 को। एक सितंबर 1942 को मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज की पहली डिवीजन का गठन किया। इसका गठन भारत में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने के लिए किया गया था। और 2 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस सिंगापुर पहुंचे, तत्पश्चात उन्हें आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, अक्षरों के उस संयोजन का चयन करें जिसे दी गई श्रृंखला के लिए रिक्त स्थानों में क्रमवार रखे जाने पर श्रृंखला पूर्ण हो जाएगी। और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी।
एक वृत्त की परिधि ए पाई इकाई है और वृत्त का क्षेत्रफल बी पाई वर्ग इकाई है। यदि ए अनुपात बी बराबर इतना है तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगा? तो वृत्त की परिधि क्या है दिया हुआ है और वृत्त का क्षेत्रफल भी हमारे पास दिया हुआ है ए पाई बटा बी पाई, यानी ए बटा बी दिया हुआ है, यानी टू पाई आर बटा पाई आर स्क्वायर बराबर कितना दिया हुआ है चार बटा पाँच, क्योंकि ए बटा बी बराबर चार बटा पाँच दिया हुआ है। तो यहाँ से हमारा निकल जाएगा दो बटा आर बराबर चार बटा पाँच निकल जाएगा, चार आर बराबर हो जाएगा दस, तो आर बराबर हो जाएगा दस बटा चार, यानी दो दशमलव पाँच इकाई हो जाएगा। आंसर हो जाएगा हमारे पास बी। पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या होता है? आंसर हो जाएगा बी, न्यूटन पर मीटर होता है पृष्ठ तनाव का, यानी पृष्ठ तनाव बराबर क्या होता है तो बल बटा लंबाई होता है, बल बटा लंबाई। आइए अब कथन और निष्कर्ष के देखते हैं। कुछ वॉलेट पर्स है, कुछ जो है वॉलेट है, यहाँ पर ये वॉलेट है और ये पर्स है, कुछ वॉलेट पर्स है। उसके बाद कहता है कुछ पर्स बैग है, कुछ पर्स जो है वो है बैग है। और उसके बाद है सभी बैग सूटकेस है, सभी जो बैग है वो क्या है सूटकेस है, सूटकेस है। आइए निष्कर्ष में कोई वॉलेट सूटकेस नहीं है, बताना है कोई वॉलेट सूटकेस नहीं है, बिल्कुल गलत है। कुछ पर्स जो है वो सूटकेस है, सही है। सभी जो वॉलेट है, सभी वॉलेट के बैग होने की संभावना है, सभी वॉलेट के बैग होने की संभावना है, यह संभावना हो सकती है, ये भी सही है। सभी वॉलेट के बैग होने की संभावना है, क्योंकि जब कथन पॉजिटिव हो तो निष्कर्ष निगेटिव नहीं हो सकती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, केवल निष्कर्ष सेकेंड और थर्ड अनुसरण करते हैं। भारत में अरावली पर्वत का निर्माण हुआ था, भारत में अरावली पर्वत का निर्माण हुआ था, आंसर हो जाएगा ए, कैलेडोनियम युग में। कैलेडोनियम पर्वत का निर्माण सिलुरियन, डिनोनियन तथा पर्मियन युगों में हुआ है। भारत में महादेव तथा सतपुड़ा पहाड़ियों का सृजन भी इसी काल में हुआ था। अरावली अवशिष्ट या प्राचीन बलित पर्वत का उदाहरण है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मेरठ में सैन्य छावनी के उत्तराधिकारी कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा सी, जनरल हेविड। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मेरठ में सैन्य छावनी के अधिकारी थे जनरल हेविड। दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ छावनी में तैनात भारतीय सेना ने चर्बीयुक्त कारतूस को प्रयोग से इनकार कर दिया एवं अपने अधिकारियों पर गोलियां चलाई और विद्रोह प्रारंभ कर दिया था। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का प्रतीक कई बार पूछा जाता है, तो क्या था? कमल एवं रोटी। क्या था? कमल एवं रोटी। विनीता अंतिमा का पति है, देव कुश का भाई है, शालिनी कुश की माता की माता है, देव विनीता का पुत्र है। अंतिमा शालिनी से किस प्रकार संबंधित है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, बेटी है। यदि फोर ए बराबर फाइव बी बराबर एट सी हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी का क्या होगा अनुपात? तो आइए इसे सोल्व करते हैं।
ए अनुपात बी अनुपात सी हो जाएगा एक बटा चार अनुपात एक बटा पाँच अनुपात एक बटा आठ और चार पाँच आठ के क्या लेना है, एलसीएम निकाल के इससे गुना कर देना, तो एलसीएम चालीस होगा। जब इसे सोल्व करेंगे तो ये होगा दस अनुपात आठ अनुपात पाँच। इस तरह भी आप सोल्व कर सकते हैं शॉर्ट में। आंसर हो जाएगा ए। किरचॉफ्स का प्रथम नियम किस सिद्धांत से संबंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, आवेश संरक्षण के। किरचॉफ का प्रथम नियम आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। किरचॉफ का नियम है ऊष्मा के अच्छे अवशोषक ही अच्छे के उत्सर्जक होते हैं। अगला देखते हैं, यू की पुत्री एक्स भी की बहू है, डब्ल्यू भी की पुत्री का पुत्र है, तो डब्ल्यू एक्स से किस प्रकार संबंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, भांजा। सरस्वती सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए दिया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है सरस्वती सम्मान। साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है सरस्वती सम्मान पुरस्कार। भगत सिंह के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? बताना है कि भगत सिंह के बारे में कौन सा कथन गलत है। तो आंसर हो जाएगा सी, उन्होंने धर्म दर्शन की आलोचना की है। भगत सिंह के बारे में गलत है कि उन्होंने धर्म दर्शन की आलोचना की। भगत सिंह एक जागरूक तथा धर्मनिरपेक्ष क्रांतिकारी थे। उन्होंने कहा कि वे ऐसे किसी भी संगठन या पार्टी से किसी तरह संबंध नहीं रखेंगे जो सांप्रदायिकता का प्रचार करती हो। वे धर्म को जनता के मध्य सहनशीलता की भावना पैदा करने का प्रयास के रूप में देखते थे। नेक्स्ट है, देव ने एक बूढ़ी औरत की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहा कि वह मेरी पत्नी के बेटे के दादा की बहन है। बूढ़ी औरत का देव से क्या संबंध है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, बुआ का। चौबीस व्यक्ति एक कार्य को बीस दिनों में कर सकते हैं, उसी काम को तीस व्यक्ति कितने दिनों में कर सकते हैं? तो एक फार्मूला है, काफ़ी प्रसिद्ध है, M one D one H one बराबर M two D two H two. तो यहाँ पर है कि चौबीस गुना बीस बराबर तीस गुना एक्स, एक्स बराबर हो जाएगा चौबीस गुना बीस बटा तीस बराबर सोलह दिन, यानी उसी काम को तीस व्यक्ति कितना दिनों में, सोलह दिन में कर सकता है। आंसर हो जाएगा ए। टीवी के रिमोट कंट्रोल में निम्नलिखित में किसका प्रयोग किया जाता है? आंसर हो जाएगा सी, अवरक्त विकिरण का प्रयोग किया जाता है। अवरक्त विकिरण की खोज किसने किया था? तो ये हर्शेल ने किया था अवरक्त विकिरण की खोज। अवरक्त विकिरण का जो तरंग दैर्ध्य होता है उसका रेंज होता है सात दशमलव आठ गुना ten to the power minus seven से लेके five into ten to the power minus three metre तरंग दैर्ध्य का। नेक्स्ट है, पांच मित्र है, एन एम ओ पी और क्यू एक कतार में पूरब की ओर मुख करके बैठा है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वह इसी क्रम में हो। वो सबसे बाईं ओर बैठा हुआ है, वो जो है सबसे बाईं ओर बैठा हुआ है।
एन एम और क्यू के बीच में बैठा हुआ है। एन जो है, एन जो है एम और क्यू के बीच में बैठा हुआ, यानी यहाँ पर एम होगा या क्यू होगा, यहाँ पर एम होगा या क्यू होगा। पी किसी भी छोर के सीट पर नहीं बैठा हुआ है। पी जो है वो किसी भी छोर के सीट पर नहीं बैठा, तो ओ के निकटतम पड़ोसी कौन हो जाएगा? इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, पी हो जाएगा। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब की गई थी? आंसर हो जाएगा बी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम को हाल ही में महारत्न का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना से कौन नहीं जुड़ा है? इसका सही आंसर हो जाएगा B, Benazir Bhutto. Jawaharlal Nehru, Marshal Tito, Colonel Nasser, Sukarno एवं नक्रूमाह गुटनिरपेक्ष आंदोलन से जुड़ा हुआ था। और इसका जो पहला शिखर सम्मेलन हुआ था वो एक सितंबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी को हुआ था और इसमें 25 देशों ने भाग लिया था। गुटनिरपेक्ष में वर्तमान में 120 सदस्य देश है। रेहान अपने घर से 6 किलोमीटर पश्चिम में ड्राइव करती है और बाएं मुड़ती है और 3 किलोमीटर ड्राइव करती है, फिर से बाएं मुड़ती है और 10 किलोमीटर ड्राइव करती है। उसके घर और कार्यालय के बीच सबसे छोटी दूरी क्या है? तो पश्चिम की ओर पहले 6 किलोमीटर करती है, फिर 3 किलोमीटर बाएं मुड़ के और फिर क्या करती है, 10 किलोमीटर की ड्राइव करती है करती है। अब बताना कि उससे घर से कितनी दूरी है। तो यहाँ पर तो ये 4 किलोमीटर हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तो 3 किलोमीटर, तो 4 3, तो यहाँ पर जो हमारे पास आएगा वो 5 किलोमीटर है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है बी। 36 किलोमीटर पर घंटा की चाल से यात्रा करने वाली ट्रेन 25 सेकंड में एक पुल को पार करती है। 350 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लगेगा? तो सबसे पहले ट्रेन की लंबाई निकालना होगा। तो ट्रेन की लंबाई बराबर हो जाएगा छत्तीस गुना पाँच बटा अट्ठारह किलोमीटर पर घंटा को सेकंड में हम बदल रहे हैं मीटर पर सेकंड में, और गुना पच्चीस सेकंड, क्योंकि दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा अढ़ाई सौ मीटर ट्रेन की लंबाई है। अब पुल की लंबाई साढ़े तीन सौ है, तो साढ़े तीन सौ अढ़ाई सौ जुट जाएगा तो हो जाएगा कितना, चार दो छः सौ। और अब कह रहा है कि ट्रेन द्वारा पुल को पार करने में समय क्या लगता है, समय बराबर हम जानते हैं क्या होता है, दूरी बटा चाल। दूरी हमारे पास तो कितना है छः सौ और चाल क्या है छत्तीस गुना पाँच बटा अठारह, उसे बदल देते हैं क्योंकि किलोमीटर पर घंटा दिया हुआ। जब इसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा साठ सेकेंड, आंसर हो जाएगा डी। ताला को चाबी से खोलना यह किसका उदाहरण है? सही आंसर हो जाएगा सी, बल युग्म का। ताला को चाबी से खोलना यह बल युग्म का उदाहरण है। किसी भी वस्तु पर दो बराबर किंतु विपरीत दिशाओं में कार्य करने वाले समानांतर बलों को बल युग्म कहते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, आनंद के घर से निकलते हुए स्कूल बस दाएं मुड़ती है तथा तीन किलोमीटर जाती है। इसके बाद वह बाएं मुड़ती है, दो किलोमीटर जाती है। अंत में यह फिर से दाएं मुड़ती है, चार किलोमीटर दूरी तय करके विद्यालय पहुंचती है। विद्यालय पहुंचने पर बस का मुख दक्षिण पूरब में है। जब यह आनंद के घर से चली तो इसका मुख किस दिशा में है ये देखना है। तो यहाँ से आगे निकलते तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर और ये चार किलोमीटर। तो हमारे पास जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, उत्तर पूरब में। किधर है? तो हमारे पास उत्तर पूरब में। अंतिम बिंदु पूरब को दक्षिण पूर्व कहा गया है, शुरुआत बिंदु उत्तर को उत्तर पूर्व कहा जाएगा। जब बस आनंद के घर से चली तो उसका मुख उत्तर पूरब दिशा में था। आंसर हो जाएगा सी। भूकंप के अंतर्गत भूपर्पट्टी के नीचे का वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा बी, उद्गम केंद्र कहलाता है। क्या कहलाता है? उद्गम। भू सतह पर उद्गम केंद्र के निकटतम स्थान को अधिकेंद्र कहते हैं। मृदु साबुन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ क्या है? मृदु साबुन बनाने साबुन बनाने के लिए आवश्यक पदार्थ क्या है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, कास्टिक पोटास। मृदु साबुन बनाने के लिए कास्टिक पोटास की आवश्यकता होता है। साबुन का प्रयोग केवल मृदु जल में किया जाता है, जबकि अपमार्जक मृदु व कठोर दोनों प्रकार के जल में उपयोग किए जाते हैं। कारण यह है कि अपमार्जक कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम एवं मैग्नीशियम आयनों के साथ जल में अविलेय लवण नहीं बनाते हैं। अगला प्रश्न है कि दिए गए आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ए, ये यहाँ पर आ जाएगी। शांत जल में एक नाव की गति आठ किलोमीटर पर घंटा, यदि धारा की गति दो किलोमीटर पर घंटा है तो धारा के प्रतिकूल जाते हुए दो घंटे में नाव कितनी दूरी तय करेगी? तो धारा की चाल कितना है? दो किलोमीटर पर घंटा और शांत जल में तो आठ किलोमीटर। तो प्रतिकूल दिशा में नाव का चल कितना हो जाएगा? तो आठ माइनस दो यानी छः किलोमीटर पर आवर। तो प्रतिकूल दिशा में दो घंटा में कितना तय किया जाएगा? छः गुना दो बराबर बारह किलोमीटर, आंसर डी हो जाएगा। भारत में पुर्तगाल उपनिवेश की राजधानी गोवा को बनाने वाले व्यक्ति कौन थे? आंसर हो जाएगा D, Nino da Cunha. Nino da Cunha ने भारत में पुर्तगाली उपनिवेश की राजधानी कोचिन से हटाकर गोवा को बनाया था। अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने सन 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा छीन लिया था। दिए गए आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी? आंसर हो जाएगा ए। श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर कौन से राज्य में स्थित है? पद्मनाभ स्वामी मंदिर, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल में स्थित है, जो भगवान विष्णु को समर्पित है। किसकी समर्पित है? तो भगवान विष्णु को समर्पित है। भगवान विष्णु को विश्रामावस्था को पद्मनाभ कहा जाता है। इस मंदिर में प्रवेश के लिए सख्त ड्रेस कोड का नियम है। इसका पुनः निर्माण वर्तमान स्वरूप राजा मार्तंड वर्मा द्वारा द्रविड़ शैली में करवाया गया था, जो त्रावणकोर के प्रसिद्ध राजा थे। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? इसका आंसर हो जाएगा सी, दस दशमलव पाँच होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का फार्मूला होता है एम जी ओ एच के होल ट्वाइस होता है। इसका पीएच मान दस दशमलव पाँच होता है। दिए गए विकल्प में कौन सी उत्तराकृति प्रश्नाकृति के प्रारूप को पूरा करेगी? आंसर हो जाएगा ए।
यदि किसी वृत्त की त्रिज्या में तेईस परसेंट की वृद्धि की जाती है तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाएगी? तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. त्रिज्या में वृद्धि प्रतिशत कितना है? तो तेईस परसेंट। तो वृत्त के क्षेत्रफल में वृद्धि प्रतिशत अगर देखा जाए तो तेईस प्लस तेईस प्लस तेईस गुना तेईस बटा सौ, एक ये शॉर्टकट होता है म्यूचुअल परसेंटेज निकालने के लिए, तो ये हो जाएगा छियालीस परसेंट प्लस पाँच दशमलव दो नौ परसेंट, यानी हो जाएगा इक्यावन दशमलव दो नौ परसेंट। आंसर हमारे पास आ जाएगा बी। निम्न में से किस रासायनिक अभिक्रिया में नाइट्रोजन का अपचयन नहीं होता है? सही आंसर हो जाएगा B, N O three minus से एन ओ बनता है, तो इस अभिक्रिया में नाइट्रोजन के अपचयन नहीं होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि दिए गए संयोजन के सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जब दर्पण को एम एन पर रखा गया है। इसका आंसर हो जाएगा ए। निम्न से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? सार्क का सही आंसर होगा सी, मॉरिशस। सार्क का पूरा नाम है the South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जिसकी स्थापना जो हुआ था वो कब हुआ था? तो आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था और इसका मुख्यालय काठमांडू है। इसमें कितने सदस्य देश हैं? तो आठ सदस्य देश हैं। कितने? आठ सदस्य देश हैं। भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव एवं अफगानिस्तान। जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती है क्योंकि उनमें खाली स्थान की परत विद्यमान होता है। आंसर हो जाएगा सी, यशद यानी जस्ता का। जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती है क्योंकि उनमें जस्ता की परत विद्यमान होती है। दिए गए संयोजन का सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जब दर्पण को एम एन पर रखा गया हो। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल 121 सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका कर्ण ज्ञात करें। इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? तो 22 सेंटीमीटर। किस तरह समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है half into A into A. क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है? 121 और गुना दो बटा ए स्क्वायर हो जाएगा, दो वन बटा दो है तो दो इधर चला गया, ए बराबर होगा अंडर रूट एक सौ इक्कीस गुना दो बराबर ग्यारह रूट दो हो जाएगा। तो कर्ण बराबर होता है under root A square plus A square बराबर two A square under root में, तो रूट टू यहाँ पर हो जाएगा और ये ए हो जाएगा बाहर, तो रूट टू और गुना ग्यारह रूट टू, ए का मान जो दिया हुआ है ग्यारह रूट टू, अब इसे सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा बाईस आंसर, आंसर हो जाएगा बी। भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया? आंसर हो जाएगा सी, तेलंगाना में किया गया। किसी भाषा में बार्डन को इस तरह लिखा जाता है, उसी भाषा में ऑफिस को क्या लिखा जाएगा? तो आइए देखते हैं किस तरह लिखा जाएगा। तो प्रत्येक में यहाँ पर कितना जोड़ा गया है ये देखना है। डब्लू से एस गया है, तो डब्लू से एस गया है तो इसमें क्या गया है, प्लस, सॉरी डब्लू से एस नहीं गया है, यहाँ पर थोड़ा उल्टा लिखा गया है। ध्यान देने वाली बात है कि एन से एस गया है प्लस पाँच गया है, ई से जे गया है प्लस पाँच गया है और डी से आई गया है प्लस पाँच गया, इस तरह लिखा गया है। लास्ट वाला को पहले लिखा है। उसी तरह ई से हम अगर प्लस पाँच करेंगे तो क्या हो जाएगा, जे होगा। क्या होगा, जे होगा। तो हमारे पास जो आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? आंसर हो जाएगा जिंदगड़ा। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर जिंदगड़ा है, जो कितना है, सोलह सौ नब्बे मीटर है। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में सेवराय तथा जवादी की पहाड़ियाँ स्थित है। एक बिलियन का पीएच मान तीन है, जब पीएच मान छः तक परिवर्तित होता है तो H plus ion सांद्रता क्या होता है? आंसर हो जाएगा डी, एक हज़ार गुना घट जाती है। एक बिलियन का पीएच मान तीन है, जब पीएच मान छः तक परिवर्तित होता है तो H plus ion की सांद्रता एक हज़ार गुना घट जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी भाषा में ब्राउजर को इस तरह लिखा गया है तो उसी तरह एमालगम को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो आइए देखते हैं। ई से जी किया है तो प्लस दो किया है, एस से यू किया है तो प्लस दो किया है। उसी तरह अगर हम एम से प्लस दो करेंगे तो हमारे पास ओ आ जाएगा और एस से प्लस दो करेंगे तो सी आ जाएगा। आंसर हमारे पास आ जाएगा ए। एक मिश्र धातु में चालीस परसेंट चांदी, तीस परसेंट तांबा, तीस परसेंट निकल है। पच्चीस किलोग्राम मिश्र धातु में कितनी चांदी किलोग्राम मिलाया जाना चाहिए ताकि नए मिश्र धातु में पचास परसेंट चांदी हो जाए? चलिए आइए इसे सोल्व करते हैं। माना कि मिलाया गया चांदी की मात्रा कितना हो जाएगा, एक्स के जी हो जाएगा। अब प्रश्न में कह रहा है कि पच्चीस गुना चालीस बटा सौ प्लस एक्स बटा पच्चीस प्लस एक्स बराबर कितना हो जाना चाहिए, पचास परसेंट हो जाना चाहिए। बस आप इसे सोल्व कर दीजिए तो जो हमारा एक्स का मान आ जाएगा वो हो जाएगा पाँच के जी, आंसर हो जाएगा पाँच। उत्तर प्रदेश के किस संरक्षित क्षेत्र में पहली बार बाघों के फोटोग्राफिक प्रमाण दर्ज किए गए हैं? आंसर हो जाएगा सी, सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य। उत्तर प्रदेश के सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य में पहली बार बाघों के फोटोग्राफिक प्रमाण दर्ज किए गए हैं। एक कोड भाषा में अगर बाचेज आर ब्यूटीफुल को इतना लिखा जाता है, ब्यूटीफुल थिंग्स आर एक्सपेंसिव को इतना के रूप में लिखा जाता है, तो एक्सपेंसिव थिंग्स आर प्रेफर्ड को इतना रूप में लिखा जाता है, फिर उस भाषा को बाचेज आर प्रेफर्ड शब्द को कोड क्या लिखा जाएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी छः सौ सतासी। विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, आंसर हो जाएगा बी सात अप्रैल को। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ष दो हज़ार तेईस का थीम क्या था? तो थीम था health for all, health for all ये थीम था। सात मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। ग्यारह जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस, और पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगला है, एक ग्राम कैल्शियम की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराने पर कितना सी ए ओ प्राप्त होता है?
तो एक ग्राम कैल्शियम के ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराने पर कितना प्राप्त होगा ये निकालना है। तो two C A plus O two बराबर फार्मूला होता है two C A O. C A का आणविक द्रव्यमान कितना होगा? तो दो गुना चालीस बराबर अस्सी ग्राम, और अस्सी ग्राम सी ए से प्राप्त सी ओ जो होगा वो होगा दो गुना चालीस प्लस सोलह, तो एक सौ बारह ग्राम सी ओ। अस्सी ग्राम सी ए से प्राप्त क्या होगा? एक सौ बारह ग्राम सी ए ओ प्राप्त होगा। और अस्सी ग्राम सी ए से एक सौ बारह ग्राम सी ए ओ, तो एक ग्राम सी ए से कितना होगा? तो एक सौ बारह बटा अस्सी यानी छप्पन बटा चालीस। आंसर हो जाएगा सी। किसी निश्चित कूट भाषा में गुलाबी को लकड़ी कहा जाता है, लकड़ी को कलम, कलम को रंग, रंग को भूरा कहा जाता है। उस भाषा में निम्न में से किसका प्रयोग लिखने के लिए किया जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, रंग का, क्योंकि कलम को क्या कहा जा रहा है? रंग कहा जा रहा है। चीनी की कीमत में बीस परसेंट से बढ़ जाती है, चीनी की कीमत में बीस परसेंट से बढ़ जाती है, तो एक व्यक्ति अपना व्यय केवल आठ परसेंट बढ़ाना चाहता है, उसे अपनी खपत में कितना प्रतिशत की कमी करनी चाहिए? तो आइए इसे सोल्व करते हैं। मूल्य गुना उपयोग बराबर व्यय होता है। मूल्य गुना उपयोग बराबर क्या होगा? व्यय होगा। अब बीस परसेंट जो हमारा है चीनी के बढ़ गया, बराबर हो जाएगा एक बटा पाँच, तथा आठ परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं? दो बटा पच्चीस। अब आइए देखते हैं प्रारंभिक में मूल्य क्या था, पाँच है, तो अब नया छः हो गया। व्यय पहले पच्चीस था, अब कितना करना है? सत्ताईस करना है। तो उसी तरह उपयोग बराबर व्यय बटा मूल्य, तो इसे जब सोल्व करेंगे तो पच्चीस बटा पाँच अनुपात सत्ताईस बटा छः यानी दस अनुपात बटा है नौ। तो खपतों में कमी कितना हो जाएगा? दस माइनस नौ बटा दस गुना सौ बराबर दस परसेंट। आंसर हमारा हो जाएगा ए। प्रथम वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी किस शहर ने किया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली। बीस इक्कीस अप्रैल को नई दिल्ली में प्रथम वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन की मेजबानी की गई। और एक और मेथड से ये खपत वाला बना सकते हैं इस तरह कि अगर आप में करना है, सेकेंड मेथड भी है कि सौ प्लस बीस परसेंटेज बढ़ा गुना सौ माइनस एक्स बटा सौ बराबर कर देना है सौ प्लस आठ, क्योंकि एक्स परसेंट की एक्स परसेंट बराबर कमी है। तो इसे जब सोल्व करेंगे तो एक सौ बीस गुना सौ माइनस एक्स बटा सौ बराबर एक सौ आठ हो जाएगा। यहाँ सौ माइनस एक्स बराबर हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ बटा एक सौ बीस, एक्स बराबर होगा सौ माइनस नब्बे बराबर दस परसेंट। इस तरह भी सोल्व कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं कि एक पासे के तीन पद दिए गए, निम्नलिखित में कौन सा चिन्ह स्टार के विपरीत आएगा। तो इसे सोल्व करने के लिए एक और दो की आकृति को देखेंगे, ये सिमिलर है तो यहाँ क्लॉकवाइज चलाएंगे, ये होगा डॉलर होगा, उसके बाद एंड होगा, यहाँ पर से ये होगा, हैशटैग होगा और स्टार होगा। तो हमें देखना है कि इसके अपोजिट क्या होगा, तो जो बाकी बच गया है वही उसके अपोजिट है। तो कौन सा बच गया है, तो ये वाला प्लस बच गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा ए। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य निम्न में से कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, मेघालय। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य कौन है? मेघालय है। और कितने से? तो सत्ताईस दशमलव नौ परसेंट से है। न्यूलैंड्स के अष्टक सिद्धांत के अनुसार पोटेशियम और कॉपर के बीच कितने तत्व मौजूद है? आंसर हो जाएगा बी, सात। न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत के अनुसार पोटेशियम और कॉपर के बीच सात तत्व मौजूद है। उस विकल्प आकृति का चयन करें जो दी गई आकृति में उसके भाग के रूप में सन्निहित है, घूर्णन की अनुमति नहीं है। आंसर हमारा हो जाएगा ए। एक वस्तु को आर एस चौदह हज़ार में खरीदा गया है, उसके क्रय मूल्य के चार बटा सात पर बेचा गया, हानि प्रतिशत क्या होगा? वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो कितना है? तो ये चौदह हज़ार है। वस्तु का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? तो चौदह हज़ार गुना चार बटा सात बराबर कितना हो जाएगा? आठ हज़ार। तो हानि बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा? हानि बराबर हो जाएगा चौदह हज़ार माइनस आठ हज़ार, यानी कितना आ जाएगा? छः हज़ार रुपया। तो हानि परसेंट बराबर अगर निकालना है तो छः हज़ार बटा चौदह हज़ार गुना सौ, सोल्व करेंगे बयालीस पूर्णांक छः बटा सात परसेंट आ जाएगा। आंसर आ जाएगा हमारे पास सी। बलिदान स्तंभ की आधारशिला कहाँ रखी गई है? आंसर हो जाएगा बी, श्रीनगर में। अमित शाह द्वारा श्रीनगर में बलिदान स्तंभ की आधारशिला रखी गई है। उस विकल्प की आकृति का चयन करें जो दिए गई आकृति में उस भाग के रूप में सन्निहित है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। निम्नलिखित सुल्तानों में कौन लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा सी, कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। इसका राज रहा है 1206 ईस्वी से 1210 ईस्वी के तक और ये गुलाम वंश के संस्थापक भी था। जस्टिन ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह ने किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? और इसका सही आंसर हो जाएगा option D, Rajasthan high court में। किसने शपथ ली है? तो राजस्थान हाई कोर्ट में। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने राजभवन में राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायमूर्ति ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह को पद की शपथ दिलाई है। निम्नलिखित विकल्पों में से समीकरण को संतुलित किए जो ए के जगह पर कौन सा चिन्ह का प्रयोग होगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 20% की छूट दी जाती है, फिर वस्तु को तेरह सौ अस्सी में बेचा जाता है। वस्तु के अंकित मूल्य क्या है? तो माना कि अंकित मूल्य क्या है, एक्स है। छूट प्रतिशत कितना है? तो 20% है। तो विक्रय मूल्य कितना दिया हुआ है? विक्रय मूल्य दिया हुआ है तेरह सौ अस्सी दिया हुआ है। तो प्रश्न में कह रहा है एक्स माइनस एक्स गुना बीस बटा सौ बराबर कितना, तेरह सौ अस्सी रुपया। बस इसे सोल्व कर देना है। तो एक्स के मान हमारे पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा सत्रह सौ पच्चीस रुपया। आंसर हो जाएगा सी।
डॉक्टर अब्दुल्ला अल मेंडोस को खाली स्थान के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया। आंसर हो जाएगा सी, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया। डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंडोस को 2023 से लेकर 2027 तक चार साल के कार्यकाल के लिए चुना गया है। डब्ल्यू एम ओ में कितना सदस्य अभी तक है? तो एक सौ तिरानवे सदस्य देशों और क्षेत्रों के प्रतिनिधि में से पंचानवे मत प्राप्त हुआ था डॉक्टर अल मेंडोस को। चिन्हों और अंकों को बदलने पर कौन सा समीकरण सबसे उचित होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। आईएफसी कोड में कितने अंक होते हैं? आईएफसी कोड में इसका सही आंसर हो जाएगा ग्यारह। कितने अंक होते हैं? ग्यारह। आईएफसी को पूर्ण रूप इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड होता है। इसमें शुरू के चार अक्षर बैंक का नाम दर्शाता है, पांचवा कैरेक्टर जीरो होता है, पांचवा जो होता है वो जीरो होता है और आखिरी के छः अंक ब्रांच कोड के बारे में बताता है। और आधार कार्ड में कितने होते हैं ये भी पूछा जाता है, तो बारह होता है और पैन कार्ड में दस होता है। अनिश्चितता के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? अनिश्चितता के सिद्धांत आंसर हो जाएगा सी, हाइजेनबर्ग ने किया था। और कब किया था? तो उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। इसके अनुसार किसी इलेक्ट्रॉन को सही स्थिति और सही वेग का निर्धारण एक साथ करना असंभव है। विषम का चयन करें, इसमें से विषम कौन सा है ये देखना है। तो जेड से अगर हम प्लस सात करते हैं तो जे आता है और इसमें से प्लस सात करते हैं तो एन आता है। टी एच में भी देखते हैं, टी से प्लस सात करेंगे तो ए होगा, एस से प्लस सात करते हैं तो एच होता है। इसमें भी यही बात है, लेकिन इसमें नहीं है तो आंसर हमारा हो जाएगा बी, क्योंकि क्यू से प्लस चार करेंगे तो यू होगा, और इसमें प्लस नौ करेंगे तो डी होगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी। एक निश्चित राशि पर पाँच परसेंट प्रति वर्ष की दर से ब्याज कितने वर्षों में खुद का तीन बटा आठ होगा? तो वार्षिक दर कितना है? पाँच परसेंट, मूलधन क्या है? पी है, तो साधारण ब्याज हो जाएगा पी गुना तीन बटा आठ बराबर थ्री पी बटा आठ। अब समय जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा थ्री पी बटा आठ गुना सौ बटा पी गुना पाँच, इससे हमारा समय निकल जाएगा सात वर्ष और छः महीने निकल जाएगा। आंसर हमारे पास आ जाएगा बी। विश्व तंबाकू निषेध दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इकतीस मई को। विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है इकतीस मई को। अलग शब्द का चयन कीजिए, इसमें से अलग कौन है? तो आंसर हो जाएगा ए, रूस। रूस एक देश है, जबकि अन्य सभी जो ये सब है ये महाद्वीप है। पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी कब होती है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, उपभू। पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी को उपभू के समय होती है। महीने में एक बार जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट जाता है तो ऐसी स्थिति को उपभू कहते हैं, या इंग्लिश में क्या कहते हैं? एपोगी कहते हैं। क्या कहते हैं? एपोगी कहते हैं। और महीने में एक बार जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अपभू, अपभू यानी पेरीगी कहते हैं। उसी तरह सूर्य, पृथ्वी और सूर्य के बीच भी ये कहा जाता है, जब पृथ्वी के नज़दीक होता है तो उसे कहा जाता है उपसौर कहा जाता है, और जब दूर होता है तो अपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट है, रक्त में यूरिया की मात्रा बढ़ने को कहते हैं। आंसर हो जाएगा बी, यूरीमिया। रक्त में यूरिया की मात्रा बढ़ने को क्या कहते हैं? यूरीमिया कहते हैं। अलग शब्द इनमें से कौन है ये बताना। आंसर हो जाएगा डी, पंखा। पंखा को छोड़कर अन्य सभी घर का हिस्सा है। 21 से इक्यासी के बीच विषम संख्याओं का औसत क्या होगा? 21 से इक्यासी के बीच विषम संख्या तो होगा प्रथम पद, प्रथम पद प्लस अंतिम पद, अंतिम पद बटा दो। प्रथम इक्यासी, अंतिम क्या है, सॉरी प्रथम इक्कीस, अंतिम इक्यासी और बटा क्या हो जाएगा यहाँ दो हो जाएगा। तो जो हमारे पास निकल के आ जाएगा एक सौ दो बटा दो बराबर इक्यावन। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा मानव उत्सर्जन तंत्र में मूत्र पथ के सही क्रम को दर्शाता है? आंसर हो जाएगा ए, वृक्क है, फिर मूत्रवाहिनी, मूत्राशय, उसके बाद मूत्रमार्ग। अलग शब्द का चयन करें, इसमें से अलग कौन है? आंसर हो जाएगा ए, रॉकेट, क्योंकि रॉकेट मानव निर्मित है, जबकि ग्रह आकाशगंगा और तारे आकाशपिंडीय है और ये प्राकृतिक है। निम्नलिखित में कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? आंसर हो जाएगा बी, अग्लुहास धारा। अग्लुहास महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है। हिंद महासागर की धाराएं हैं दक्षिण विषुवतीय धारा, मोजाम्बिक गर्म धारा, मेडागास्कर गर्म धारा, अग्लुहास गर्म धारा और पश्चिम ऑस्ट्रेलियाई ठंडी जल धारा। आरबीआई के संबंध में निम्न कथन पर विचार करें और सही कथन क्या है यह हमें बताना है। केंद्र सरकार ने स्वामीनाथन जानकी रमन को तीन साल के लिए आरबीआई के डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है, बिल्कुल सही है। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा सी, ये दोनों सही है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं कि उस संख्या का चयन करें जो भिन्न है। तो आइए देखते हैं इनमें से भिन्न कौन है। अगर हम एक सौ छियालीस की बात करें तो यह है बारह के स्क्वायर प्लस दो लिखा हुआ है। एक सौ अंठानवे जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है चौदह के स्क्वायर प्लस दो लिखा हुआ है। तीन सौ छब्बीस को अगर हम लिखेंगे तो ये लिखेंगे कितना, अट्ठारह के स्क्वायर प्लस दो, बारह चौदह अठारह। तीन सौ अठहत्तर को अगर हम लिखते हैं तो ये इस फॉर्म में नहीं है, एन स्क्वायर प्लस टू के फॉर्म में, तो हमारे पास आंसर हो जाएगा डी। एक खिलाड़ी को पंद्रह पारियों में एक निश्चित औसत रन है, सोलहवीं पारी में उन्होंने एक सौ बीस रन बनाए जिससे उसका औसत छः रन बढ़ गया। नया औसत रन क्या है? तब माना पंद्रह पारियों में जो है वो औसत कितना था, एक्स था। सोलह पारियों में जो औसत हो जाएगा वो एक्स प्लस छः हो जाएगा। तो सोलह गुना एक्स प्लस छः माइनस पंद्रह गुना एक्स बराबर एक सौ बीस आना चाहिए, क्योंकि ये आखिरी वाला पारी को निकालेंगे किस तरह, तो ये इक्वेशन है, इससे निकालेंगे। दिया हुआ है 120, तो एक्स बराबर हो जाएगा 120 माइनस छियानवे यानी 24। तो नया औसत रन जो हो जाएगा 24 प्लस छः बराबर तीस, आंसर सी। हाशिमोटो रोग का संबंध किस ग्रंथि से है? आंसर हो जाएगा ए, थायराइड ग्रंथि से। हाशिमोटो रोग का संबंध थायराइड ग्रंथि से। इस अवस्था में थायराइड ग्रंथि का स्राव इतना कम हो जाता है कि स्राव बढ़ाने के लिए दी गई औषधियाँ शरीर में विष का काम करने लगती है। इनको नष्ट करने के लिए शरीर में एंटीबॉडी बनने लगती है जो थायराइड को नष्ट कर देते हैं। इसे एंटी इम्यूनो रोग या थायराइड की आत्महत्या कहते हैं। उस संख्या युग्म का चयन करें जो भिन्न है। इसमें से बताना है कि कौन सा भिन्न है, क्योंकि डी को छोड़कर जो ऑप्शन डी है उसे छोड़कर अन्य सभी दूसरी संख्या पहली संख्या का गुणज है। यह सतनामा तिरसठ, पाँच सत्ते पैंतीस, आई पंचानवे, ये भी गुणा है लेकिन ये नहीं है, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास डी। श्वेत क्रांति निम्नलिखित में किसके अधिक उत्पादन से संबंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, दूध का। श्वेत क्रांति यानी ऑपरेशन फ्लड दूध के अधिक उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत जो हुआ था 1970 में हुआ था और किसके द्वारा हुआ था? तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन के द्वारा किया गया था। हरित क्रांति कहते हैं खाद्यान्न उत्पादन के, पीली क्रांति कहते हैं तिलहन का, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन का, बादामी क्रांति मसाला उत्पादन का और सुनहरी क्रांति फल उत्पादन या शहद का। ऑपरेशन रिंग ऑफ योगा का आयोजन किसके द्वारा किया गया? आंसर हो जाएगा डी, इंडियन नेवी के द्वारा किया गया। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2023 के अवसर पर इंडियन नेवी द्वारा ऑपरेशन रिंग ऑफ योगा का आयोजन किया गया था। उस विकल्प का चयन करें जो शब्दों को सही क्रम को प्रतिनिधित्व करता है अंग्रेजी शब्द कोश की तरह। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। कोई राशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 10 वर्षों में तिगुना हो जाती है या कितने वर्षों में इक्यासी गुना हो जाएगी? तो माना कि मूलधन अगर हम बात करते हैं एक, तो प्रश्न से एक गुना एक प्लस are बटा सौ के पावर दस बराबर तीन के पावर एक, तो इक्यासी बराबर हो जाएगा तीन के पावर चार गुना होने के लिए समय लगेगा दस गुना चार यानी चालीस वर्ष। इस मेथड से भी बना सकते हैं, आंसर हो जाएगा चालीस वर्ष। या एक और है कि दस वर्षों में तीन गुना हो जाता है तो टी वर्षों में कितना, तीन बटा चार गुना, तो टी बराबर दस गुना चार बराबर चालीस वर्ष, क्योंकि इक्यासी गुना बराबर तीन के पावर चार गुना होता है। आंसर हो जाएगा चालीस। देशव्यापी गंभीर तीव्र श्वसन लक्षण सार्स जो बार बार समाचारों में आता रहा है, निम्नलिखित में किसके कारण होता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, विषाणु के कारण यानी वायरस के कारण सार्स होता है। रहस्यमय निमोनिया अर्थात severe acute respiratory syndrome SARS नामक घातक रोग अप्रैल 2023 के अंत तक चीन, हांगकांग, वियतनाम, सिंगापुर सहित 25 देशों में लगभग 200 व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी और लगभग 3500 लोग प्रभावित हुए थे और यह विषाणु से होता है। अगला फिर से अंग्रेजी के शब्दकोश में कैसे दिखाई देंगे उसे अरेंज करना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी।
बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? आंसर हो जाएगा ए, किशनगंज। सबसे ज़्यादा किशनगंज में होता है। बिहार में वर्षा के वितरण में असमानता बनी है। ग्रीष्म ऋतु में राज्य में पूर्वी भाग में लगभग डेढ़ सौ सेंटीमीटर वर्षा हो जाती है और बिहार राज्य के औसत वार्षिक वर्षा जो है वो एक सौ बारह सेंटीमीटर है। सबसे कम वर्षा बिहार के औरंगाबाद जिला में होता है। तिरपनवा दादा साहब फाल्के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा डी, वहीदा रहमान को। तिरपनवा दादा साहब फाल्के अवार्ड वहीदा रहमान से सम्मानित किया गया है। निम्नलिखित में किस विकल्प में दिए गए शब्दों को तार्किक आधार पर रखा गया है? आंसर हो जाएगा डी, पाँच दो तीन चार एक। सबसे पहले क्या होगा? प्रतिभागी आएगा, फिर प्रतियोगिता होगा, फिर निर्णायकों द्वारा निर्णय होगा, विजेता होगा, उसके बाद पुरस्कार मिलेगा। एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है तो केंद्रीय कोण पैंतालीस डिग्री है। तो वृत्तखंड वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल होगा, वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री। इसमें मान रख देना है बाईस बटा सात गुना चौदह गुना चौदह गुना पैंतालीस डिग्री बटा तीन सौ साठ, यानी हमें सोल्व करेंगे तो सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। कौन सी पूर्ण रूपेण अंतरस्रावी ग्रंथि है? आंसर हो जाएगा सी, पीयूष ग्रंथि पूर्ण रूपेण से अंतरस्रावी ग्रंथि है। अगला है किस विकल्प में दिए गए शब्दों को तार्किक आधार पर रखा गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। सबसे पहले कमरा होगा, फिर फ्लैट होगा, अपार्टमेंट होगा, स्ट्रीट होगा, उसके बाद टाउन होगा। प्रथम अफगान युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? आंसर हो जाएगा सी, अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। और ये अठारह सौ उनचालीस से बयालीस में गवर्नर जनरल लॉर्ड ऑकलैंड के समय में पहला युद्ध लड़ा गया था। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 के तहत जैविक विज्ञान की श्रेणी में किसे चुना गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, डॉक्टर अश्विनी कुमार को चुना गया है। और ये शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 के लिए दो साल के अंतराल के बाद सितंबर 2023 में देश के शीर्ष वार्षिक विज्ञान पुरस्कार शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कारों की ये घोषणा की गई थी। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए प्रश्नों में लुप्त संख्या बताना है। कौन इस क्या है? तो अगर हम करते हैं इक्यानवे प्लस इकहत्तर तो आ जाता है एक सौ बासठ। इक्यानवे प्लस इकहत्तर करेंगे हो जाएगा। उसी तरह एक सौ छब्बीस प्लस बानवे करेंगे तो दो सौ अठारह हो जाएगा। इसमें क्या करेंगे प्लस में तो हमारे पास आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम करते हैं एक सौ कितना, एक सौ चौरानवे माइनस उनहत्तर करेंगे तो आंसर आ जाएगा कितना, एक सौ पंद्रह। आंसर हो जाएगा सी, यानी एक सौ पंद्रह प्लस उनासी बराबर एक सौ चौरानवे। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट में सरलीकरण करना है, आइए करते हैं। अगर इसे हम निन्यानवे गुना निन्यानवे प्लस पंचानवे बटा निन्यानवे गुना निन्यानवे माइनस पंचानवे लिख सकते हैं। जब इसे सोल्व करेंगे तो निन्यानवे गुना निन्यानवे प्लस पंचानवे माइनस पंचानवे हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा अंठानवे सौ एक। इसका सही आंसर हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा अंठानवे सौ एक। नेक्स्ट प्रश्न है, स्नायु यानी लिगमेंट्स निम्न में से किसको जोड़ता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हड्डी को हड्डी से। लिगमेंट्स जो है हड्डी को हड्डी जोड़ता है और जो कंडरा है वो एक घना मजबूत तंतुमय ऊतक है जो मांसपेशियों को अस्थियों अथवा दूसरी मांसपेशियों से जोड़ता है। स्नायु जो होता है वो पीले एवं श्वेत तंतु का होता है। दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है, तो आइए इसमें से लुप्त संख्या ज्ञात करते हैं। अगर हम आठ के स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ आ जाएगा, छः के स्क्वायर करेंगे छत्तीस आ जाएगा, सात के स्क्वायर करेंगे तो उनचास आएगा और इन तीनों को आठ प्लस सात प्लस छः जोड़ेंगे तो इक्कीस आ जाएगा। ठीक उसी तरह है, ग्यारह के स्क्वायर है, ये नौ के स्क्वायर है और ये दस के है, ग्यारह नौ बीस दस तीस, तो आंसर हमारे पास आ जाएगा बी तीस। प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा की रचना किसने की थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी मोहम्मद इकबाल ने। सारे जहां से अच्छा गीत की रचना मोहम्मद इकबाल ने, जना गना मना के रविन्द्रनाथ टैगोर ने, बंदी मा-, वंदे मातरम के बंकिम चंद्र चटर्जी ने और गीत गोविंद के रचयिता जयदेव हैं। सरफरोशी की तमन्ना बिस्मिल्लाह अजीमाबादी ने। सरफरोशी की तमन्ना को स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लोकप्रिय बनाने का कार्य राम प्रसाद बिस्मिल का था, लेकिन ये रचना किए थे बिस्मिल्लाह अजीमाबादी ने। हाल ही में जी ट्वेंटी संगठन का इक्कीसवां सदस्य किसे बनाया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ए, अफ्रीका संघ को बनाया गया है इक्कीसवां सदस्य, यानी ए यू को बनाया गया है। अगला प्रश्न है कि दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है, इसमें बताना है कौन सा। तो जिस तरह क्या से लिखा हुआ एक गुना तीन गुना चार गुना पाँच करते हैं तो ये हो जाता है साठ। उसी तरह सच्छक का बयालीस, अब बयालीस गुना चौरासी गुना एक चौरासी लिखा हुआ, द्वितीय तीस, तृतीय नब्बे, और नब्बे गुना एक क्या हो जाएगा यहाँ पे नब्बे, तो आंसर हो जाएगा सी। तीन गुना बाईस भागा पाँच के स्क्वायर प्लस दो के क्यूब माइनस दो के पावर एक्स बराबर माइनस तीस हो, तो एक्स का मान क्या होगा? तो आइए तीन गुना बाईस पहले छियासठ हो जाएगा और ये भागा है पचरे पच्चीस आठ कितना हो जाएगा पच्चीस और आठ हो जाएगा तैंतीस, यानी भागा तैंतीस जो है ब्रैकेट के हल करेंगे माइनस दो के पावर एक्स बराबर माइनस तीस हो जाएगा, यानी दो माइनस दो के पावर एक्स बराबर माइनस तीस, दो के पावर एक्स बराबर हो जाएगा बत्तीस, तो दो के पावर एक्स बराबर हमारे पास आ जाएगा दो के पावर पाँच, तो एक्स बराबर पाँच। इसका सही आंसर हो जाएगा ए। जीवाणु साइनोबैक्टीरिया माइक्रोप्लाज्मा निम्न में से किस जगत प्रणाली का उदाहरण है? और इसका सही आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा क्या? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी मोनेरा। जीवाणु साइनोबैक्टीरिया माइक्रोप्लाज्मा मोनेरा जगत प्रणाली का उदाहरण है। परंपरागत द्विजगत वर्गीकरण का स्थान अंततः आर एच विटर ने सन उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रस्तावित किया था और पांच जगत प्रणाली में बांटा था, किसमें? मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक एवं एनिमिलिया में। और जीवाणु साइनोबैक्टीरिया माइक्रोप्लाज्मा किसका उदाहरण है? तो मोनेरा का।
दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है करना है कि क्या है। तो आइए अगर नौ को हम नौ से गुना करेंगे तो ये इक्यासी हो जाएगा और इक्यासी को नौ से गुना करेंगे तो सात सौ उनतीस हो जाएगा। उसी तरह आठ को आठ से गुना करेंगे चौंसठ हो जाएगा, इसमें फिर आठ से करेंगे तो पाँच सौ बारह हो जाएगा। सात गुना सात बराबर उनचास, उनचास गुना सात बराबर जो हो जाएगा वो तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा। आंसर हमारे पास आ जाएगा सी। चंपा निम्नलिखित में किस महाजनपद की राजधानी है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, अंग का। चंपा अंग महाजनपद की राजधानी है। और कितने महाजनपद है? तो टोटल सोलह महाजनपद है। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में अंतर्राष्ट्रीय परिषद की स्थापना निम्नलिखित में किसकी अनुशंसा पर की गई थी? आंसर हो जाएगा बी, सरकारिया आयोग। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना सरकारिया आयोग की अनुशंसा पर की गई थी। इस आयोग का जो गठन होता है वो उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र राज्य संबंधों के सुधारने और राज्यों की स्वायत्तता संबंधी मार्गों पर सिफारिशें देने के लिए किया गया था। कब? उन्नीस सौ तिरासी में। दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है, इसमें से कौन सा लुप्त संख्या है? तो आइए देखते हैं। अठारह माइनस आठ प्लस सात बराबर हो जाएगा सत्रह। अठारह माइनस आठ ये माइनस में प्लस सात बराबर सत्रह हो जाएगा। उसी तरह चौबीस माइनस क्या करना है, ग्यारह, अब प्लस ये आठ कर देना है तो इक्कीस आ जाएगा। यहाँ उन्नीस माइनस करना है चौदह, तो हमारे पास जो आ जाएगा उसके बाद प्लस नौ कर देंगे तो ये आ जाएगा चौदह। तो आंसर हमारे पास है बी इक्कीस। घनाकार टैंक के तीन आसन भुजाओं का क्षेत्रफल तीन मीटर स्क्वायर, बारह मीटर स्क्वायर और सोलह मीटर स्क्वायर है, तो टैंक की क्षमता लीटर में क्या होगा? तो एल बी बराबर जो दिया हुआ है वो तीन है, बी एच बराबर बारह है और एच एल बराबर जो दिया है सोलह मीटर स्क्वायर है। अब अगर हम गुना कर देते हैं तो L square B square H square बराबर तीन गुना बारह गुना सोलह हो जाएगा, तो एल बी एच बराबर आ जाएगा अंडर रूट तीन गुना बारह गुना सोलह यानी अंडर रूट पाँच सौ छिहत्तर बराबर हो जाएगा चौबीस मीटर क्यूब हो जाएगा। अब टैंक की क्षमता जो बराबर हो जाएगा वो हो जाएगा चौबीस गुना एक हज़ार बराबर चौबीस हज़ार लीटर। आंसर हमारे पास आ जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के काला जीरा चावल को जीआई टैग मिला है? और इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कितना? तो आंसर होगा बी, उड़ीसा। उड़ीसा के काला जीरा चावल को जीआई टैग मिला है। और बिहार के लिए किसका मिला है? तो मरचा चावल को। किसका? मरचा चावल के लिए जीआई टैग मिला है। तमिलनाडु की बात करें तो सलेम साबुदाना, मर्तंड शहद, ऊटी बरकी, नेगामम सूती साड़ी आदि के लिए मिला है। छत्तीसगढ़ के लिए काफ़ी प्रसिद्ध चीज़ के लिए मिला है, वो है नागरी दुबराज के लिए, नागरी दुबराज। और ये क्या है? तो यह एक प्रकार का चावल है। दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है, इसमें से लुप्त संख्या क्या है? तो आइए देखते हैं। तीन गुना छः करते हैं तो ये अठारह आता है, और उसी तरह तीन गुना अगर हम नौ करते हैं तो सत्ताईस आएगा, और नौ गुना छः करेंगे तो, तो ये आ जाएगा चौवन। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा ए।
निम्नलिखित में कौन उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी? उच्च न्यायालय की पहली मुख्य न्यायाधीश थी। आंसर हो जाएगा बी, लीला सेठ। कौन थी? तो लीला सेठ। लीला सेठ उन्नीस सौ इक्यानवे में हिमाचल प्रदेश राज्य की उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी थी, जो भारत की किसी भी उच्च न्यायालय की पहली मुख्य न्यायाधीश थी। और उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश जो बनी थी वो बनी थी फातिमा बीबी। क्या बनी थी? फातिमा बीबी। नेक्स्ट है, यदि x square minus three x plus one बराबर जीरो हो तो x plus one by x का मान क्या होगा? तो एक्स से दोनों तरफ भाग देते हैं, दोनों तरफ जो हम भाग देते हैं तो हमारे पास एक्स बटा एक्स करेंगे तो हो जाएगा x minus three plus a बटा एक्स बराबर जीरो, एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर हो जाएगा थ्री। यहाँ पर डायरेक्ट आ जाएगा, आंसर हो जाएगा डी। कौन सा देश 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? आंसर हो जाएगा डी, भारत 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। यदि x बराबर माइनस दो बटा तीन हो तो nine x square minus three x minus ग्यारह बराबर होगा। तो आइए x के मान वहाँ पर रख देते हैं, नौ गुना माइनस दो बटा थ्री के होल स्क्वायर माइनस थ्री गुना माइनस दो बटा थ्री माइनस ग्यारह हो जाएगा नौ गुना चार बटा नौ प्लस दो माइनस ग्यारह, चार प्लस दो माइनस ग्यारह बराबर माइनस पाँच, आंसर हो जाएगा सी। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था कहाँ से? सही आंसर हो जाएगा बी, बम्बई प्रेसिडेंसी से। उन्नीस सौ छियालीस में संपन्न संविधान सभा के प्रारंभिक चुनाव में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अविभाजित भारत के बंगाल प्रांत के पूर्वी भाग से निर्वाचित हुए थे, लेकिन बाद में पूना सीट खाली करवा के उनके लिए कांग्रेस के एम आर जयकर से त्यागपत्र देकर रिक्त कराया गया था और उन्हें बम्बई प्रेसिडेंसी से निर्वाचित सदस्य के रूप में संविधान सभा में कार्य किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में संविधान सभा की संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा सी, जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा के संघ संविधान समिति के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और इसमें कई प्रकार के समितियां बनाई गई थी संविधान सभा में। संघीय संविधान समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रक्रिया विषयम नियमों संबंधी समिति राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति के अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद, प्रारूप समिति जो काफ़ी प्रमुख था उसके थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? आंसर हो जाएगा ए, आम चुनावों में मतदान। भारतीय संविधान के अंतर्गत आम चुनावों में मतदान मौलिक कर्तव्य नहीं है। मूल रूप से हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन नहीं था। वैज्ञानिक दृष्टिकोण की भावना का विकास ये है, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा है, संविधान का पालन तथा इसके आदर्शों का सम्मान करना है। और इसे शामिल किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन से मंत्रिमंडल सचिवालय के कार्य हैं? तो आइए देखते हैं, इसका सही आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कि मंत्रिमंडल बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना बिल्कुल सही, मंत्रिमंडल समितियों के लिए सचिवालय सहायता करना बिल्कुल सही है, मंत्रालय के वित्तीय संसाधनों का आवंटन यह गलत है, तो आंसर हो जाएगा सी।
भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? आंसर हो जाएगा बी, अटॉर्नी जनरल। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। आइए देखते हैं। राज्यसभा का धन विधेयक को या तो अस्वीकार करने या संशोधित करने की कोई शक्ति निहित नहीं है, बिल्कुल सही। राज्यसभा अनुदानों की मांगों पर मतदान नहीं कर सकती है, बिल्कुल ये भी सही है। राज्यसभा में वार्षिक वित्तीय विवरण पर चर्चा नहीं, पर चर्चा नहीं हो सकती, ये गलत है। आंसर हो जाएगा केवल बी। अनुच्छेद 109 के अनुसार धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किए जा सकते हैं। सूचना के अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृति प्राप्त हुई थी, कब प्राप्त हुई थी? आंसर हो जाएगा सी, 15 जून 2005 को। सभी लोग ध्यान रखते हैं कि 2005 में हुआ, लेकिन किस दिन ये आजकल डेट पूछने लगा है, तो 15 जून 2005 को सूचना के अधिकार नियम पारित हुआ था, राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली थी और ये 12 अक्टूबर 2005 से प्रभावी हुआ। ये था ज्ञान बिंदु के द्वारा निकाला गया बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।